Hello friends, Study Hack with MAHAK channel में आप सभी का स्वागत है। आज का जो हमारा टॉपिक रहेगा वो होगा Visual Basic 6.0 में प्रोजेक्ट वन फॉर्म, जिसको हम SDI form भी बोलते हैं। What is the full form of SDI? Single document interface, जिसके अंदर हम एक सिंगल डॉक्यूमेंट पे, एक सिंगल प्रोजेक्ट पर काम करते हैं। ठीक है, वो हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। तो चलिए फटाफट से वीडियो को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं project form, SDI form, दोनों में से आप इसे कुछ भी बोल सकते हैं, प्रोजेक्ट फॉर्म भी और SDI form भी। फर्स्टली तो ये कहते हैं कि विंडो कंटेन अ फॉर्म, जिस विंडो में फॉर्म होता है name form one, which is where the programs GUI will be display. यानी कि सपोज करो कि आपने एक फॉर्म बनाना है, उस फॉर्म पे जितने भी आप टूल्स का यूज़ करेंगे वो सभी के सभी टूल टूल्स हैं वो किस पे डिस्प्ले होंगे, फॉर्म पर डिस्प्ले होंगे, राइट। जितना आप फॉर्म के एरिया के अंदर करेंगे ना यूज़, ज़्यादा फॉर्म के एरिया से बाहर नहीं जाएंगे, उतना आपको ईजिली डिस्प्ले होगा, आपको स्क्रॉलिंग की नीड भी नहीं होगी। लेकिन जैसे आप उससे बाहर जाने की कोशिश करेंगे, इसकी ज़्यादा एरिया में इसको लिखने की कोशिश करेंगे, तब ये नहीं हो पाएगा, ठीक है, क्योंकि विंडो का साइज़ होता है फिक्स होता है, थोड़ा सा ही फ़र्क होता है अगर विंडो के साइज़ में होगा तो उसकी स्क्रीन में रिवोल्यूशन में, लेकिन ज़्यादा फ़र्क नहीं होता। तो ये क्या कहते हैं कि कोई सी ऐसी विंडो, कोई ऐसी विंडो और फॉर्म नेम फॉर्म वन, जिसका फॉर्म का नेम फॉर्म वन होता है। आप फॉर्म वन से स्टार्ट करते हैं, सबसे फर्स्ट विंडो आती है जिस पे लिखा होता है प्रोजेक्ट वन, उसके अंदर एक विंडो आती है जिस पे लिखा होता है फॉर्म वन। उस फॉर्म वन पे आप जो भी टूल्स यूज़ करेंगे वो आपको सब एज it is display होंगे on the run time. Which is where the programs GUI will be display, जहाँ पर प्रोग्राम का GUI display किया जाता है। क्या किया जाता है? प्रोग्राम का GUI, graphical user interface display किया जाता है, जो आपको देख सकते हैं, जिसे आप इंटरेक्ट कर सकते हैं, यूजर इंटरेक्ट कर सकते हैं। और GUI is the visual portion. GUI क्या होता है? विजुअल पोर्शन होता है प्रोग्राम का, and the program display its result. Visual portion है, ठीक है, अब GUI है तो विजुअल हो गई होगा, क्योंकि ग्राफिकल यूजर इंटरफेस है ना, जहाँ पर ग्राफिक्स के थ्रू यूजर इंटरफेस कर पाता है, इंटरेक्ट कर पाता है अपने प्रोग्राम के साथ, राइट। और साथ ही साथ where the program displays result, जहाँ पर प्रोग्राम अपना रिजल्ट डिस्प्ले करता है वो पोर्शन भी क्या है, फॉर्म ही है। लाइक सपोज करो एक फॉर्म आपने बनाया, उस फॉर्म पे एक टेक्स्ट बॉक्स है और दूसरी तरफ एक लेबल है एंड एक और लेबल है, दो लेबल्स हैं, एक टेक्स्ट बॉक्स है। फर्स्ट लेबल पे आपने लिखा एंटर नेम, फिर आपने उसके सामने एक टेक्स्ट बॉक्स बनाया। टेक्स्ट बॉक्स के अं-, मतलब टेक्स्ट बॉक्स की प्रॉपर्टी ऐसी होती है जो आप रन टाइम पे एंटर करें। अगर आप चाहते हैं बाय डिफॉल्ट भी कुछ आना चाहिए तो आप डिजाइनिंग टाइम पे एंटर कर सकते हैं कि जितनी बार रन करोगे बाय डिफॉल्ट आपको वही शो होगा। फिर आप इस तरह से कोडिंग करेंगे कि जो भी आप टेक्स्ट बॉक्स में डाल रहे हैं वो एज it is display हो लेबल नंबर टू में। इसको आप रन टाइम पे भी कर सकते हैं, आप बटन कमांड के यूज़ में भी कर सकते हैं और फॉर्म लोड पर भी कर सकते हैं। या तो आप कमांड बटन यूज़ कर लीजिए कि बटन प्रेस करेंगे तब वो सेम कॉपी हो जाए लेबल में जो टेक्स्ट बॉक्स में लिखा है, या फिर फॉर्म लोड पे जैसे ही फॉर्म लोड होगा हमारी मेन मेमोरी में, रैम में, उस टाइम पर जो टेक्स्ट बॉक्स में है वो लिखा हुआ मिल जाए हमें कहाँ पर, लेबल में, राइट। इस तरह भी कर सकते हैं। तो हम एक काम करेंगे, हम एक कमांड बटन ले लेते हैं।
करेंगे क्या, सबसे पहले यहाँ पर हमने एक लेबल लिया जहाँ पर लिखा एंटर नेम, इस साइड पर हमने एक टेक्स्ट बॉक्स लिया, टेक्स्ट बॉक्स के बाद वापस से एक लेबल लिया यहाँ पर और एक यहाँ पर लिया हमने कमांड बटन। हमने कमांड बटन पे कोडिंग की कि जो भी टेक्स्ट बॉक्स में लिखा होगा, जैसे ही हम क्लिक करेंगे कमांड बटन पे तो जो भी टेक्स्ट बॉक्स में लिखा होगा वो as it is label number two में शोन हो जाए at the run time, run time पे। तो ये क्या हुआ, यहीं पर आपको ग्राफिकल यूजर भी दिख रहे हैं, ग्राफिकली आप इंटरेक्ट कर पा रहे हैं, आपको पता है कि ये लेबल है, ये टेक्स्ट बॉक्स है, यहाँ पर आप जो फिल करोगे बटन पे क्लिक करोगे, ये बटन है, इस पर क्लिक करने से ये एक्शन परफॉर्म होगा। तो ये तो है graphical user interface, visual portion, जिसमें आपको प्रोग्रामिंग का विजुअल पार्ट दिखाई देता है। और दूसरी तरफ आपको यहाँ पर साथ साथ रिजल्ट भी डिस्प्ले हो जाता है। रिजल्ट कैसे डिस्प्ले हुआ कि आपने जैसे कमांड बटन पे क्लिक किया उसने अपना एक्शन परफॉर्म कर दिया। We refer the form one windows display as the form form the foundation of the creating interface of an application. किसी भी एप्लीकेशन को बनाने के लिए Visual Basic में सबसे नीडेड, सबसे इंपॉर्टेंट, सबसे नेसेसरी थिंग जो होता है वो होता है फॉर्म। फॉर्म नहीं होगा तो हम काम किस पे करेंगे, डायरेक्टली प्रोजेक्ट पे काम तो कर नहीं सकते। मल्टीपल फॉर्म्स पे हम काम कर सकते हैं, मल्टीपल फॉर्म्स को आपस में कनेक्ट कर सकते हैं कि एक बटन पे हम प्रेस करेंगे तो दूसरे फॉर्म पे पहुंचे, दूसरे पे क्लिक करेंगे तो थर्ड पे, एंड थर्ड पे क्लिक करेंगे तो फर्स्ट और सेकंड पे। इस तरह से हम यहाँ पर इजीली कोडिंग कर सकते हैं। लेकिन अभी आपने देखा कि जी यू आई जहाँ पर हम इनपुट देते हैं, जहाँ पर हम आउटपुट लेते हैं, वो सब कुछ फॉर्म ही है। अगर फॉर्म नहीं होगा हमारे पूरे प्रोजेक्ट में तो पूरी कोडिंग का, पूरी डिज़ाइनिंग का, पूरी प्रोग्रामिंग का कोई मतलब ही नहीं है, क्योंकि आप यहाँ पे जी यू आई बना ही नहीं पाएंगे, राइट। समझ में आया? यहाँ पर क्या होता है, जो कोडिंग होती है वो भी फॉर्म पर ही लिखी जाती है, लेकिन डिज़ाइनिंग फॉर्म की जगह वो कोडिंग फॉर्म पर लिखा जाता है। वहाँ पर एक टॉगल बटन होता है एक्सप्लोरर विंडो में, वहाँ से आप टॉगल कर सकते हैं, या अलग अलग बटन भी होते हैं उनका यूज़ भी कर सकते हैं। You can use the form to add the windows and the dialog boxes to your application. अपनी एप्लीकेशन के अंदर मल्टीपल विंडोज़ दिखाने के लिए आप मल्टीपल फॉर्म्स का यूज़ कर सकते हैं। अभी मैंने बताया ना कि जैसे आपने फर्स्ट विंडो भरी, जैसे आप बटन पे क्लिक करोगे नेक्स्ट, तो नेक्स्ट विंडो आ जाएगी, फिर नेक्स्ट पे क्लिक करोगे फिर नेक्स्ट विंडो आएगी, फिर नेक्स्ट, फिर नेक्स्ट आ जाएगी। फिनिश कर सकते हैं आप, या फिर फर्स्ट पेज पर आ सकते हैं, वो भी आप इजीली कर सकते हैं। तो यहाँ पर है क्या कि मल्टीपल फॉर्म्स को हम आपस में कनेक्ट कर सकते हैं। देखिए यहाँ पर है क्या, यहाँ पर आपको एक फॉर्म का डिज़ाइन बताया गया कि किस तरह से फॉर्म दिखता है। लाइक ये हमने बाउंड्री के लिए विंडो बनाई है, इस तरह से हमारा फॉर्म दिखता है। इससे पहले एक और विंडो आती है हमारे पास, project window one, project one form या SDI form वन के नाम से आती है। फिर उसके अंदर एक फॉर्म विंडो होती है। फॉर्म विंडो में यहाँ पर थ्री बटन्स होते हैं, कैंसिल, रिस्टोर एंड मिनिमाइज। यहाँ पर एक आइकन बना होता है फॉर्म का, एंड फॉर्म वन यहाँ पर आपको बाय डिफॉल्ट लिखा हुआ मिलेगा अगर आप इसका फॉर्म का नेम नहीं देंगे। फॉर्म को आप रीनेम नहीं कर रहे हैं देन आपको यही by default same as it is मिलेगा फॉर्म वन। और इतने एरिया में ही आपको सब बनाना पड़ता है, इतने एरिया में ही आप जितने भी थिंग्स का यूज़ करना चाहते हैं, जितने टूल्स का यूज़ करना चाहते हैं, यहीं कर सकते हैं। तो स्टूडेंट्स यही था हमारा आज का टॉपिक। आई होप कि ये टॉपिक आपको समझ में आया होगा। अगर फिर भी इस वीडियो को समझने में आपको कोई डाउट आता है देन आप हमें कमेंट कर सकते हैं। वीडियो पसंद आए देन लाइक शेयर सब्सक्राइब करना, कमेंट करना ना भूलें। Thanks for watching my video.
हमारे channel study hack with MAHAK को लाइक, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर एंड सब्सक्राइब करें। अगर आपने सब्सक्राइब कर दिया है तो बाकी सभी डिवाइसेस से भी सब्सक्राइब करा सकते हैं, क्योंकि सब्सक्राइबर्स बहुत ज़रूरी हैं। Then comment करें।